Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। BEd vs BTC मामला फिर से सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा है और इसके साथ ही साथ KVS result, KVS direct recruitment 2022 result पर रोक, इससे भी रिलेटेड कुछ बात है, तो चलिए पूरी डिटेल हम समझ लेते हैं कि क्या है सुप्रीम कोर्ट में फिर से क्या मामला पहुंचा और रिजल्ट पर किस तरीके से चांसेस बन रहे हैं कि रिजल्ट पर भी रोक लग सकती है। ये देखने को आपको मिलेगा। इसमें जो है 16 सितंबर की डेट है और फाइल किया गया है Devesh Sharma versus Union of India. तो इसमें क्या फाइल किया गया है, केस क्या है वो देख लेते हैं। अब देवेश शर्मा जी ने किया है तो ऑफकोर्स ये बीएड से रिलेटेड ही है, बट एग्जैक्टली क्या है ये समझ लेते हैं। इसमें जो रिस्पोंडेंट है या जो पार्टी जिसे आप कहते हैं, जिसे पार्टी बनाया गया है, वो Union of India, secretary ministry of education, तो शिक्षा मंत्रालय को पार्टी बनाया गया है। और इसके बाद जो है सुप्रीम कोर्ट में फिर से एक पिटीशन दायर की गई है, जिसमें एक्चुअली अगर आप देवेश शर्मा जी की ट्विटर जो अकाउंट है उसमें जाकर देखेंगे तो आपको समझ आएगा। वहां से ये लिया मैंने, ये दो जो पीडीएफ आपको शो किया। बीएड की तरफ से रिव्यू पिटीशन फाइल की गई है, सुबह से मीटिंग में व्यस्तता थी, तो 16 सितंबर को रिव्यू पिटीशन फाइल की है फिर से, जिसमें कि पार्टी आपको दे, आपने देखा कि शिक्षा मंत्रालय यूनियन ऑफ इंडिया को बनाया गया है और रिव्यू पिटीशन इसी के लिए सुप्रीम कोर्ट में ही दायर की गई है फिर से कि पुनर्विचार किया जाए, जो BEd vs BTC का जो डिसीजन आया है सुप्रीम कोर्ट का, उसके लिए पुनर्विचार। तो ये अभी फिलहाल तो 16 सितंबर को रिव्यू पिटीशन फाइल हो गई है सुप्रीम कोर्ट में। और दूसरे इसके साथ ही साथ देवेश शर्मा जी ने एक और जो इसके साथ ही किया वो भी देख लेते हैं। आज की ही अपडेट है, अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको इनके ट्विटर अकाउंट पर ही मिल जाएगा सेवन आवर्स अगो। तो इसमें क्या लिखा है, KVS का रिजल्ट क्लैरिफिकेशन और रिव्यू पर सुनवाई तक जारी ना किया जाए। तो KVS का रिजल्ट जारी ना करने के लिए 2 बजे KVS मुख्यालय पहुंचेंगे। तो देवेश शर्मा जी ने अपनी टीम जो भी रहेगी उसके साथ में केंद्रीय विद्यालय संगठन के जो हेडक्वार्टर है दिल्ली में, वहां 2 बजे ये लोग पहुंचने वाले थे। अब इसकी बाद की जो भी अपडेट आएगी आप तक पहुंचा दी जाएगी, बट इसका जो मेन मोटिव है कि KVS का रिजल्ट आप तब तक जारी नहीं करें जब तक कि रिव्यू पिटीशन पे फाइनल कोई डिसीजन नहीं आ जाता है सुप्रीम कोर्ट का, तब तक KVS का रिजल्ट जो है आप जारी नहीं करें। ऐसा करके KVS के हेडक्वार्टर में ये लोग 2 बजे धरना दे चुके होंगे। अब इसकी लेटेस्ट फिर से अपडेट जो आएगी वो आप तक पहुंचा दी जाएगी।
तो अब इसमें सिर्फ धरना ही नहीं होगा, इन्होंने ज़रूर रिटर्न में भी दिया होगा कि क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू पिटिशन चला गया तो जब तक उसका फिर से नहीं आ जाता फाइनल तब तक आप रिजल्ट, तो किसी न किसी तरीके से KVS result पर रोक फिलहाल टेम्पररी लग सकता है। अगर रिटर्न में भी ये जाएगा तो सुप्रीम कोर्ट की कॉपी लगा के अगर ये लोग भेजते हैं तो जो पिटिशन दायर किया है उसकी अगर कॉपी लगा के ये लोग भेजते हैं ईमेल वगैरह, तो रिजल्ट पर भी रोक लगाने के चांसेस बनने लग जाएंगे। हालांकि रिजल्ट में तो ऑलरेडी काफ़ी लेट हो ही चुका है, काफ़ी लेट हो चुका है, और उसके बाद इन सब चीज़ों के वजह से अभी एक और प्रोटेस्ट ये लोग भी करने जा रहे हैं। एनसीटी डीसीपी ऑफिस से भी प्रोटेस्ट की परमिशन ये लोग मांग रहे हैं। एनसीटी जो रेगुलेशंस अपने बनाते हैं उसके ऑफिस में भी ये लोग प्रोटेस्ट के लिए परमिशन की डेट ले रहे हैं कि शांतिपूर्वक प्रोटेस्ट करेंगे, तो वो भी एक हो रहा है। अभी देखते हैं, उसकी भी अपडेट इन्होंने डाली हुई है अपने ट्विटर अकाउंट में कुछ देर पहले, अगर आप देखें तो दो घंटे पहले डाला हुआ है, मतलब तकरीबन दो बजे, एक या दो बजे के करीब अठारह सितंबर को इन्होंने ये अपडेट डाला हुआ है। प्रोटेस्ट परमिशन तथा विभिन्न मुद्दों को लेकर एनसीटी डीसीपी ऑफिस से लाइव अपॉइंटेड टीचर को ब्रिज कोर्स को लेकर एनसीटी ने क्या कहा, तो इस पर एक वीडियो भी डाली, अगर हुआ तो मैं ये वीडियो देख के आप तक पहुंचाती हूँ कि इसमें इन्होंने क्या एग्जैक्टली किया है या कहा है।